हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो बहुत बच्चों का कहना था सर management account का ना आप मुझे एक study plan दो, और अभी तक आपने बताया नहीं कुछ मैनेजमेंट में। तो आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ management account के बारे में इस वीडियो में। और सर ये सेमेस्टर सिक्स में bcom प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए होगा, ठीक है। तो सर management account की बात करें तो जो du का अपना डिज़ाइन है वो सिंपली इन्होंने ये पांच यूनिट में डिवाइड किया हुआ है। पहले यूनिट को उन्होंने थ्योरी में रखा हुआ है, दूसरे यूनिट को उन्होंने कॉस्ट प्रॉफिट वॉल्यूम यानी सी पी वी आर में रखा हुआ है, तीसरा मार्जिनल कॉस्टिंग है, दूसरे यूनिट में डिसीजन मेकिंग रखा हुआ है, चौथे यूनिट के अंदर आपका रखा हुआ है स्टैंडर्ड और बजटरी, और पांचवा। तो अगर हम यूनिट बेसिस देखें ना तो सब सब सिलेबस को समझना थोड़ा मुश्किल है। मैं इसको सिंपली मार्क्स वाइज और कैसे आपको प्रैक्टिस करना चाहिए उस तरीके से मैं बताना चाहूंगा। तो अगर हमें सबसे पहला चैप्टर जो पिक करना चाहिए, सबसे पहला चैप्टर करना चाहिए cost profit volume ratio. Sir इसमें से 15 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, ठीक है। अब इसके अंदर काफी सारे बच्चों का कहना है कि सर आपने चार्ट नहीं बताया, तो चार्ट टेन ईयर वाले क्वेश्चन सारे करा रखे हैं इसके, उसके अंदर आपको चार्ट मिल जाएगा। इसके साथ आपको दूसरा करना चाहिए मार्जिनल एंड एब्जॉर्प्शन। देखो हालांकि ये बहुत छोटा सा सिलेबस है, इसमें से भी एक आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इसके बाद हम तीसरे नंबर पे अगर जाएं तो तीसरे नंबर पे हम क्या करेंगे sir, cost profit volume ratio में मार्जिनल हो गया, एब्जॉर्प्शन हो गया। तीसरे नंबर पे हमें करना चाहिए बजटरी, इसमें से सर फिफ्टीन मार्क्स का आएगा। और ये सीक्वेंस में चलिएगा और ऐसे ही करना है आपको जैसे मैंने बताया। चौथे नंबर पे क्या करना है सर, चौथे नंबर पे आपको उठाना है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में भी अगर देखा जाए, क्योंकि टाइम कम बचा है, तो दो ही, एक कॉस्ट वेरिएंस करिए, एक लेबर वेरिएंस करिए। बाकी इसके अंदर और भी है ओवरहेड वेरिएंस और एक है हमारा सेल्स वेरिएंस। तो मैं आप सभी बच्चों को ये अवॉइड करने को कहूंगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं आपके एग्जाम में यही दो टॉपिक्स आने वाले हैं फाइनल, ये दो टॉपिक, तो इसको आप छोड़ सकते हैं, ओवरहेड वेरिएंस और सेल्स वेरिएंस, क्योंकि बहुत लेंदी टॉपिक्स हैं, तो इसको स्किप कर सकते हैं। इन दोनों में चॉइसेस आएंगे तो ये कर लीजिए आप। नंबर पांच पे आपको करना है रेलेवेंट कॉस्टिंग।
रेलेवेंट कॉस्टिंग। तो सर रेलेवेंट कॉस्टिंग क्या है? बहुत छोटा सा चैप्टर है, एक घंटे के अंदर खत्म हो जाएगा, ये आपको स्टार्ट करना है। नंबर छह पे जो आपको स्टार्ट करना है सर, वो लास्ट में डिसीजन मेकिंग, लास्ट में आपको करना है sir decision making, decision making. अब इसमें से आपका, इसमें से भी आपका 15 मार्क्स का क्वेश्चन पक्का है आएगा, इसमें से भी आपका 15 मार्क्स का क्वेश्चन है आएगा। तो सर 15 15 15 15 इस तरीके से तो हो गए हमारे पाँच क्वेश्चन, बिल्कुल हाँ। रेलेवेंट कॉस्टिंग में बहुत रेयर होता है कि क्वेश्चन ऐसा फुल फ्लेज है, उसमें ऑप्शन में मिल जाता है। तो मेनली इस, इस तरीके से आपका एग्जाम डिजाइन होगा। पहले आपको जो करना है वो क्या करना है सर, पढ़ना पड़ेगा आपको। देखो ये करना है, इसको करने में आपको लगेंगे फाइव डेज और ये पूरा फॉर्मूला बेस है। अब सर इसके अंदर वो स्टूडेंट जिनका फॉर्मूला स्ट्रांग रहता था मैथमेटिक्स में या फिर उनको जल्दी कैचिंग होता है तो वो ये करे नंबर वन पे। अगर जिसको थोड़ा सा ऐसा है कि फॉर्मूला इतना दिमाग नहीं चलता तो वो पहले ये चैप्टर उठा ले, ठीक है ना। नंबर दो पे ये बिल्कुल सिंपल सा टॉपिक है, लगेगा यार क्यों बनाया ही क्यों है इस चैप्टर को, फिर ये करें। इसके अंदर आपको लग जाएँगे दो दिन। बजटरी के करें आप, इसमें लगेंगे आपको तीन से पांच दिन। इसके बाद कॉस्टिंग, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग करें, इसमें तो आपको पांच दिन लगने ही लगने हैं। डिसीजन मेकिंग आपको तीन से चार दिन लगेगा और डिसीजन मेकिंग में हर बार क्वेश्चंस ना अलग-अलग पैटर्न पे आता है, तो आप क्वेश्चन सारा प्रैक्टिस करिएगा और एग्जाम के अंदर जब जाएँ तो जो पूछा गया है आपको अपनी तरफ से वहां पे डिसीजन देके बनाना होगा। रेलेवेंट कॉस्टिंग आपका एक घंटे की मैं बात करूँगा, ज्यादा तो दिन भी नहीं बोल रहा मैं, तो पांच दिन, पांच दस दिन, दो बारह दिन, बारह पांच सत्रह, बीस पच्चीस दिन का आपका ये एक तरीके से सारा का सारा सिलेबस खत्म हो जाएगा। हमारे पास कोर्सेज के अंदर ऑलमोस्ट सारा का सारा पहले से ही डन हो चुका है, यानी हमने रिकॉर्डेड रखा है। इसके अंदर कुछ लाइव सेक्शन अभी स्टार्ट करने जाएँगे जिसके अंदर लाइव बताएँगे बच्चों को। तो ये था आपका ओवरऑल पूरा का पूरा सिलेबस। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि यूट्यूब पे क्लासेस देख रहे हैं, तो हमने यूट्यूब पे अभी स्टार्ट किया है डालना और पुरानी क्लासेस भी आपको मिल जाएगी, तो वो भी हेल्पफुल हो सकता है। लेकिन आपको अगर सीक्वेंस में मिल पाए तो आप बिल्कुल उससे कर लीजिए, नहीं मिलता तो लेटेस्ट क्लास को फॉलो करिए। जिस बच्चे को कोर्स को एनरोल करना है last semester, sir management account में मैं क्या बोलूं आपको, लास्ट सेमेस्टर है, तो जिस बच्चे को चाहते हैं कि एक साथ वीडियो मिल जाए और फटाफट से खत्म हो जाए, तो आपको सिर्फ और सिर्फ 350 का ये कोर्स अवेलेबल है, ओनली 350 का। डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है और आप जाके उनसे डिस्कस करके स्टार्ट कर सकते हैं। बुक्स कौन सी लेनी है सर? बुक्स इसके अंदर आपको एम एन अरोड़ा लेना है, एम एन अरोड़ा।
सर टेन ईयर भी लेना है आपको, टेन ईयर लेना है सर शिवदास का, शिवदास का टेन ईयर लेना है। तो ये बुक्स हो गए, ये टेन ईयर हो गए, इसी से ही हम प्रैक्टिस करेंगे अच्छे से। यकीन मानिए पेपर आपका दो घंटे में खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर आप अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं करोगे तो पेपर आपका अगर बैक आ जाता है, क्योंकि बहुत बच्चों की इसमें बैक भी आ जाती है, तो मैं डरा नहीं रहा, मैं आपको बता रहा हूँ, तो उसमें बड़ी खा, अच्छी खासी प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ जाती है। तो होपफुली आप मेरी बातों को समझोगे, पढ़ना स्टार्ट करोगे। Management account लिया है, बहुत इजी सब्जेक्ट है, लेकिन पढ़ने के बाद तो यही मुझे आपको इस वीडियो में बताना था। तो होपफुली इसी के अकॉर्डिंग सीक्वेंस में आप प्रैक्टिस करेंगे, कोई ऐसा चैप्टर ना उठा लेना जिससे कि आपका रिदम पूरा का पूरा खराब हो जाए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो।